हेलो दोस्तों, good morning all of you. तो अब सुबह दस बज चुके हैं। आप लोग मेरी डेली बेसिस पे अगर Legal GK की वीडियोस देखते हो तो आपको बहुत सारी चीज़ें नई देखने को मिलती होंगी। तो आज इस वीडियो के अंदर, आज इस सेशन के अंदर हमारा जो ये Legal GK का फोर्टीन्थ सेशन है, हम लगातार अपना, मैं आप लोगों के लिए नए नए टॉपिक्स जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से Judiciary Exams में हंड्रेड एंड टेन परसेंट आएंगे, मैं आपको गारंटी देता हूं। कोई भी इंडिया के किसी भी स्टेट में आप अपनी तैयारी कर रहे हो ना, और उस स्टेट के अंदर आपका Legal GK का पर्सपेक्टिव आएगा, मेंस में आएगा, प्री में आएगा, इंटरव्यू में तो आएगा ही आएगा। अगर आपका प्री में नहीं आया, मेंस में नहीं आया, हंड्रेड परसेंट इंटरव्यू में आपसे दस तरह के ऐसे सवाल पूछे जाएंगे जो आपके दिमाग के ऊपर से जा सकते हैं। लेकिन आप अगर अपना कमांड बना के चलोगे, कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा आपका, याद रखिएगा। तो इसकी जो पीडीएफ है, मैं आपको क्लियर शब्दों में पहले ही कह रहा हूं, इसकी पीडीएफ आपको मेरी डाउनलोड करनी पड़ेगी। Google PlayStore पे आप मेरा एप्लीकेशन डाउनलोड करोगे ना, तो वहां पर आपको मेरी ये पीडीएफ दिख जाएगी। Smart and Legal Guidance के नाम से आप Google PlayStore के ऊपर जाओगे तो इसकी पीडीएफ आपको वहां पर मिल जाएगी। और Iphone Users के लिए भी मैंने अपनी एप्लीकेशन अपनी ऑन कर दी है, तो आप My Institute app, red colour का जो ऐप होता है, आप उसको इंस्टॉल करोगे। फिर उसके बाद आपसे Org कोड मांगा जाएगा। Org कोड में आप टाइप करोगे ZPOGS, बात खत्म, मेरा एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगा। फिर इसके आप फ्री मटेरियल में जाओगे, स्टडी मटेरियल के अंदर फ्री वाले में, तो वहां पे आपको Legal GK की सारी की सारी पीडीएफ्स डेली बेसिस पे मिल जाएंगी। ठीक है, ज्यादा देरी ना करते हुए हम अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली बात हम इसके अंदर बात करेंगे क्रिमिनल प्रोसीजर आइडेंटिफिकेशन बिल दो हज़ार बाईस। तो ये हमारा ना लोकसभा के अंदर भी प्रपोज करा गया था अट्ठाईस मार्च दो हज़ार बाईस को। अट्ठाईस मार्च दो हज़ार बाईस को ये लोकसभा के अंदर अभी प्रेजेंट करा गया था। ठीक है, आ, कि मतलब ये रिक्वेस्ट करी गई थी और एक बिल इंट्रोड्यूस करा गया था जिसका नाम है क्रिमिनल प्रोसीजर आइडेंटिफिकेशन बिल दो हज़ार बाईस। हालांकि मैंने अपने यूट्यूब पे भी जब ये बिल आया था ना, इसके रिगार्डिंग भी एक वीडियो बनाई थी, बट वो क्रक्स में थी। या आज हम इस के अंदर जो है ना थोड़ा सा डिटेल बातें करेंगे, जिससे कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ये सारी बातें पता रहनी चाहिए, एसे राइटिंग में पता रहनी चाहिए, जब आपको मेंस में लिखने को आएगा तो ये चीज़ आपको पता रहनी चाहिए। तो इसके अंदर सबसे पहली बात हम एक बात अपनी क्लियर करके चलना, ये जो बिल है ना हमारा क्रिमिनल प्रोसीजर आइडेंटिफिकेशन बिल दो हज़ार बाईस, ये लाया गया था ये वाले पर्टिकुलर एक्ट को खत्म करने के लिए। तो ये एक्ट का नाम क्या है? आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रिजनर्स एक्ट नाइनटीन ट्वेंटी। तो आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रिजनर्स एक्ट नाइनटीन ट्वेंटी को खत्म करने के लिए ये क्रिमिनल प्रोसीजर आइडेंटिफिकेशन बिल दो हज़ार बाईस लाया गया था। अगर मैं मुद्दे की बात आपको सीधे शब्दों में बताता हूं तो पहले क्या हुआ करता था, मतलब अभी भी लागू है क्योंकि अभी तो रिपील्ड हुआ नहीं है ना, ये हमारा बिल अभी एक्ट बना नहीं है। तो पहले क्या हुआ करता था कि जो आइडेंटिफिकेशन प्रिजनर, मैं थोड़ा सा रब कर देता हूं आपको समझाने के लिए, ये देखो। तो पहले क्या हुआ करता था, जो ये हमारा एक्ट था आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रिजनर्स एक्ट नाइनटीन ट्वेंटी, इस एक्ट के अंदर पहले कोई भी अपराधी जब जो कन्विक्ट हो गया है कौन से अपराध में? एक साल की सजा में कन्विक्ट हुआ है या उससे ज्यादा की सजा के अंदर कन्विक्ट हुआ है कोई भी ऑफेंस में, तो लिखा हुआ है ना कि अगर कोई भी अपराधी कन्विक्ट हो गया है, इसके हमारे को ध्यान रखना है, कोई भी ऑफेंस ऐसे अपराध में कन्विक्ट हुआ है जिसमें उसको रिगरस इंप्रिजनमेंट मिली है, कितने टाइम की, या तो एक साल की मिली हो या एक साल से ऊपर जितनी मर्जी, दो साल, पांच साल, दस साल, बीस साल, पचास साल उम्र कैद जो भी मिली होगी, या एनी अदर ऑफेंस के लिए जिसमें उसको एनहेंस पनिशमेंट मिल सकती है, मिल चुकी है, और एनहेंस पनिशमेंट हो जाने के बाद उसको एक साल या जितनी मर्जी सजा कुछ भी मिली है, अपना सेक्शन नंबर 118 ऑफ सीआरपीसी 1898 वाले की बात कर रहे हैं, क्योंकि पुराना एक्ट है ना, तो पुराने एक्ट को इसलिए इसमें कवर करा जाता था। तो फिर जब अपराधी जो है जेल में जाता था, ठीक है, जब जेल में चला गया तो उस अपराधी का मेजरमेंट लिए जाते थे। अब मेजरमेंट में तीन चीजें लिए जाती थी केवल, फोटोग्राफ और उसका फिंगरप्रिंट और उसका फुटप्रिंट, बात खत्म। तो फोटोग्राफ ले लिया, फुटप्रिंट ले लिया, फिंगरप्रिंट ले लिया, ये तीन चीजें उस अपराधी की ली जाती थी जो अपराधी कन्विक्ट हुआ है एक साल के अपराध में, रिगरस इंप्रिजनमेंट में या उससे ज्यादा वाले में, ठीक है। कौन से कानून के तहत? आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रिजनर्स एक्ट 1920 के तहत। इतनी सी बात हुआ करती थी। लेकिन हमारे अब लोकसभा के अंदर 28 मार्च 2022 को ये बिल इंट्रोड्यूस करा गया, क्रिमिनल प्रोटेक्शन आइडेंटिफिकेशन बिल 2022। तो इस बिल के आने के बाद यहाँ पे इन्होंने मांग करी है कि जज साहब, मतलब जज साहब नहीं, जनता के लिए ये बिल लाया गया है कि अब जो है ना ये बिल प्रपोज करता है कि भाई पुलिस को ना और ज्यादा पावर दे दो, यानी कि पुलिस जो है अब फिंगर इंप्रेशन कलेक्ट कर सकती है, पाल्म प्रिंट इंप्रेशन कलेक्ट कर सकती है, फुटप्रिंट इंप्रेशन कलेक्ट कर सकती है, फोटोग्राफ्स कलेक्ट कर सकती है, आइरस एंड रेटिना जो आंखों का होता है स्कैनर वो कलेक्ट कर सकती है, फिजिकल एंड बायोलॉजिकल सैंपल्स जो है वो कलेक्ट कर सकती है, एनालिसिस कर सकती है जो भी सैंपल्स लिए हैं, बिहेवियर एट्रीब्यूट्स उसका जो है ऑब्जर्व कर सकती है, एनालाइज कर सकती है, सिग्नेचर उसके ले सकती है, हैंडराइटिंग उसकी देखरेख कर सकती है, ठीक है। तो ये बिल इसलिए लाया गया है कि अगर कोई भी प्रिजनर जो कन्विक्ट होगा तो पुलिस को पावर दे दो कि पुलिस जो है ऐसे कन्विक्ट लोगों की जो सजा अपनी काट रहे हैं, अब काटने के लिए आए हैं, तो उनके ये सारी चीजें ले लो। पहले क्या हुआ करता था, अभी हमने पढ़ा ना, तो पहले तो केवल फोटोग्राफ हो, हो, हुआ करती थी, फिंगरप्रिंट हुआ करते थे और फुटप्रिंट पर ये तीन चीजें लिया करते थे, बात खत्म। तो अब जमाना बदल चुका है, अब 1920 का ये कानून है, अब भाई 100 साल से ऊपर हो गए इस कानून, मतलब तेरह साल नहीं 103 साल हो गए कम से कम इस कानून को लागू रखे हुए। तो उसके बाद अब 103 साल के अंदर साइंस की टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है, ठीक है। तो और जो अपराध करने का जो तरीका है लोगों का, अपराधियों का, वो भी बहुत ज्यादा एनहेंस हो चुका है, ठीक है, कि कोई कुछ मिला के ही मार देता है किसी को। तो ऐसे केस में जो अपराधी होगा तो ये सारी चीजें कलेक्ट होनी चाहिए। केवल तीन चीजों के ऊपर हम कलेक्ट करें अपराधी की तो वो गलत होगा। तो ये मांग करी गई है इस बिल के अंदर।
The criminal identification criminal procedure identification bill 2022, ठीक है जी, याद रखना। और यहाँ पे एक और इन्होंने प्रेजेंट बिल में बोला है कि भाई जब अपराधी का ये सब डाटा कलेक्ट करेंगे, उसके फुटप्रिंट्स हो गए, पाल्म इंप्रेशन हो गए, फिंगरप्रिंट हो गए, फोटोग्राफ हो गए, आइरस रेटिना हो गया, सिग्नेचर हो गए, हैंडराइटिंग हो गई, बायोलॉजिकल सैंपल्स हो गए, वगैरह वगैरह। तो ये हम पिचहत्तर सालों तक उसका कलेक्ट करके रखेंगे रिकॉर्ड के अंदर। तो पिचहत्तर साल के बाद वो ऑटोमेटिकली डिलीट कर दिया जाएगा, ठीक है जी। चलिए ये बोला गया है। अब यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट बता रखा है कि भाई ऑब्जेक्ट क्या है, कि क्यों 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 इस बिल को लाने की जरूरत पड़ी है, जब अपना काम पुराना एक्ट से काम बढ़िया चल रहा है तो ये क्रिमिनल प्रोसीजर आइडेंटिफिकेशन बिल 2022 लाए क्यों हैं, ऑब्जेक्ट क्या है, ये पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पे बोला है कि भाई देखो हम जो है ना ये measurement, taking measurement of convict and any other persons, तो याद रखना इसके बारे में भी आपको बताऊंगा एनी अदर पर्संस की किसके बारे में बात करिए। कन्विक्ट का तो समझ में आ गया, चलो ठीक है अपराध करा बंदे ने, कोर्ट में उसको, कोर्ट ने इसको सजा सुना दी है, इसका समझ में आता है, लेकिन एनी अदर पर्सन ये कौन होंगे भाई, तो ये भी हम इसके बारे में बात करेंगे। For the purpose of identification and investigation in criminal procedures to preserve record, इसका मतलब ये इनका ऑब्जेक्ट यही है कि भाई हमारे को जो है इन्वेस्टिगेशन में बहुत ज़्यादा काम आएगा, प्रिजर्व करके रखेंगे हम, आइडेंटिफिकेशन हम अगर करेंगे तो जहाँ केस सालों साल पेंडिंग पड़े रहते हैं क्योंकि हमारे पास कोई सबूत नहीं होते और पुख्ता सबूत नहीं होते, क्योंकि आजकल साइंस की टेक्नोलॉजी इतनी बढ़ चुकी है अपराध करने के लिए कि भाई बहुत छोटी छोटी चीज़ें देख के भी हम समझ नहीं पाते कि अपराध किसने करा होगा या किसने नहीं करा होगा, ठीक है। इसलिए साइंस की टेक्नोलॉजी भी बढ़ गया तो भाई इसमें सैंपल चीज़ें कलेक्ट करने का भी तो कुछ एक्स्ट्रा टेक्नोलॉजी बढ़ाओ ना, जब कुछ एक्स्ट्रा टेक्नोलॉजी कुछ बढ़ाओगे नहीं तो फायदा क्या होगा, ठीक है जी, क्लियर हो गया। चलिए अब यहाँ पे जो है नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है मस्त के अंदर। अब क्या हुआ, categories of a person include, मतलब इनमें से कौन कौन से लोगों को बोला गया है कि भाई अब कौन कौन से लोग जो है अपने ये क्रिमिनल प्रोसीजर आइडेंटिफिकेशन बिल 2022 के अंदर एडेड होंगे। तो पहले तो वो व्यक्ति वो व्यक्ति जो कन्विक्ट हुए हैं, पहले पहली बात। दूसरे व्यक्ति, दूसरी बात आती है ऐसे वो लोग जिनको जो है security of a good behaviour के लिए बोला गया है, उनको भी इंक्लूड करा गया है इस बिल में। और जो सेक्शन नंबर 117 ऑफ CrPC के अंदर बॉन्ड भरने के लिए बोलते हैं ना, तो आपको पता होगा CrPC अगर आपने पढ़ी है तो आप ऑटोमेटिकली ये सेक्शन समझ गए होंगे। इन लोगों को भी बोला गया है कि भाई तुम भी इस एक्ट के अंदर गवर्न होंगे। और जो 107, 108, 109, 1010 ये हैबिचुअल ऑफेंडर के होते हैं, ठीक है, तो इन लोगों को भी बोला गया कि भाई तुम लोग भी इस पर्टिकुलर बिल के अंदर गवर्न होंगे और पुलिस को तुम ये सारे samples, handwriting, signature, iris, retina scanner, ये सारी चीजें ये जो है तुम लोग भी दोगे, ठीक है, क्लियर हो गया। तो अब और साथ में ऐसे लोग भी जो व्यक्ति अरेस्ट हुए हैं, यहाँ पे देखो अरेस्ट की बात करिए केवल, अभी कन्विक्ट की बात नहीं करी, केवल मतलब पुलिस ने अरेस्ट कर लिया ना, जस्ट अरेस्ट ही कर लिया तुम्हारे को, कोई भी 302 के अपराध में तुमने अपराध करा है या नहीं करा अभी, ठीक है, सिर्फ तुम अरेस्ट हुए हो शक के बिना पे, तो यहाँ पे बोला गया है कि बेटा तुम भी आ जाओ, क्रिमिनल प्रोसीजर आइडेंटिफिकेशन बिल है ना अभी, तो इसके तहत पुलिस ने जब तुम्हें अरेस्ट भी कर लिया ना, तो लाओ तुम्हारे सारे samples, iris, retina, signature, handwriting, blood sample वगैरह सब कुछ पुलिस जो है यहाँ पे ले सकती है। और तुम्हारे को पुलिस ने अरेस्ट करा है आ, कोई भी ऐसे अपराध में जो प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ के अंदर आता है। अब इसको थोड़ा सा आप डेप्थ में पढ़िएगा, ठीक है, याद रखना। तो यहाँ पे समझ में आ गया आपको, कोई एक वो लोग जो कन्विक्ट हुए हैं और वो लोग जिनको गुड बिहेवियर के लिए कोर्ट ने ऑर्डर करा है बॉन्ड भरने के लिए, और कोई ऐसे लोग ऐसे और वो लोग जिनको 117 के अंदर, 108 के अंदर, 106 के अंदर, 107 में अंदर, 108 में, 109 में, 110 और द सीआरपीसी के अंदर जो है कोर्ट ने कन्विक्शन दी है। ये छोटे छोटे अपराध के लिए होता है वैसे तो, ठीक है। और ऐसे वो लोग जिनको पुलिस ने डिटेन करके रखा है या अरेस्ट, को डिटेन वर्ड भी लिखा होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ, देखो लिखा है ना और डिटेन्ड, ठीक है। अरेस्ट करना है केवल डिटेन ही कर लिया ना, तब भी पुलिस के पास अधिकार आ जाएगा as per the bill of criminal procedure identification bill 2022 आपके सैंपल्स सारे पुलिस वाले कलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे पेनल्टी की बात भी कर रखी है कि भाई अगर देखो पुलिस ने तुम्हें अरेस्ट कर लिया और पुलिस वाले प्यार से तुम्हें कह रहे हैं कि भैया अपने सैंपल दे दो, हैंड राइटिंग दे दो, फिंगरप्रिंट दे दो और आइरस स्कैनर दे दो वगैरह वगैरह, आइरस स्कैन करने के लिए अपना वो सब्सटेंस दे दो, और सामने वाला व्यक्ति कह रहा है भैया पुलिस वाले मैं नहीं देता तुझे, मैं तुम्हारे को नहीं दूंगा, तो ऐसे केस के अंदर उस व्यक्ति के खिलाफ सेक्शन नंबर 186 ऑफ द आईपीसी का अपराध ये माना जाएगा और ये और अलग केस अब चलना चालू हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। कहानी समझ में आ गई कि ये जो क्रिमिनल प्रोसीजर आइडेंटिफिकेशन बिल 2022 लाया गया है, इसका मेन पर्सपेक्टिव क्या है, क्या मेन इंपॉर्टेंस है और क्या पेनल्टीज है, कौन कौन से पर्सन इन्वॉल्व हैं और क्या मेन रीजनिंग है, कौन सा पुराने वाले एक्ट को रिपील्ड करने के लिए ये मांग करी जा रही है। ये ना एक्ट का नाम भी याद कर लिया करो, ये देखो एग्जाम में पूछा जाता है, आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रिजनर्स एक्ट 1920, ठीक है। चलो लास्ट चीज हम समझ लेते हैं। अब इसके अंदर इश्यूज कौन कौन से इन्वॉल्व है। देखो भाई, अब यहाँ पे ना जब लोकसभा के अंदर आया तो जो अपोजिशन पार्टी थी उन्होंने आवाज उठाई कि भाई ये ना हर एक भारत के नागरिक के फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन है, राइट टू प्राइवेसी का वायलेशन है, ठीक है। और यहाँ पे जो है ना ये आ, सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया था right to privacy K S Puttaswamy, इसका वायलेशन है, मतलब सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट का वायलेशन है। और आर्टिकल नंबर 20 क्लॉज 3 सेल्फ इंक्रिमिनेशन, कि भाई सामने वाला व्यक्ति जो अपराधी होगा या नहीं भी होगा, देखो अपराधी हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, लेकिन एक हमारा क्रिमिनल जुडिशियल सिस्टम का एक रूल होता है ना कि कोई भी व्यक्ति अपने आप को फंसाने के लिए, अपने आप को अपराधी बनाने के लिए, अपने आप को गुनाह कबूल करने के लिए खुद अपने सबूत खुद कोर्ट में पेश नहीं कर सकता। लेकिन ये बिल तो एक तरह से यही दर्शा रहा है कि जो अपराधी होगा तो वो अपने आप के सबूत खुद दे रहा है पुलिस वालों को आगे, ये लो पुलिस वालों, ये रही मेरे सबूत, ये रहा मेरा फिंगरप्रिंट वगैरह वगैरह, तो मैंने तो अपराध करा था, ये लो मेरे फिंगरप्रिंट ले लो और कोर्ट में बाद मेरी बात को प्रूव करके मेरे को जेल पहुंचा दो, बात खत्म। तो ये तो एक तरह से ये बिल ऐसा दर्शा रहा है, ऐसा अपोजिशन पार्टी का ये अपने इश्यूज इन्वॉल्व इसके अंदर ये करे गए थे कि सेल्फ इंक्रिमिनेशन का आर्टिकल नंबर 20 क्लॉज 3 का वायलेशन है, फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन है, राइट टू प्राइवेसी का वायलेशन है, और बहुत सारी चीज़ों का वायलेशन यहाँ पे बताया गया था और सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट का भी वायलेशन है के एस पुट्टुस्वामी का। तो आई होप आज की वीडियो के अंदर जो मैंने आपको ये डिस्कशन करा है, ये डिस्कशन आपके लिए बहुत फ्रूटफुल रहा होगा और बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन रहती होगी, बट मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपको सारी चीज़ें जेन्युइन प्रोवाइड करूंगा जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेगी। तो इसकी पीडीएफ आपको कहाँ पे मिलेगी, मेरा smart and legal guidance app जो होगा उसके एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर लोगे तो वहाँ पे इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, नेक्स्ट सेशन के अंदर। आई होप आपको सेशन में मजा आया होगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.